हेलो दोस्तों मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में आपको जो मैं बताने जा रहा हूं कि जो लोग कहते हैं कि क्या पीफ डबल होता हूं उसके लिए मैं आपको पुरा इन डिटेल में एक वीडियो बनाने जा रहा हूं उसके बारे में कि क्या पीफ डबल होता है कि नहीं होता है तो प्लीज आप जो हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप नए हैं और वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखे ताके आप कोई भी इंफ से ना कर सके तो वह आपको दिद भी डबल होता है यह इन दिटिल्स में आपको पूरा बताने जा रहा हूं तो पहला आपको इसके लिए वह सेके नहीं होते हैं जो भी आपको इसमें सेलरी है बेशिक सेलरी के 12% आपको परसंट और आपको सेकंद आता है कि इंप्लोईयर शैर होता है और एक पेंशन का contribution होता है pension का ये शेर होता है कि उसमें आपको 3.67% होता है जो मैं आप जैसे कि जो employer जो add करती है contribution और जो पेंशन का रहता है जो government का जो उसमें 8.33% यानि ये कह सकते कि जो आपका प्रियाप का जो amount हो डबल होता है यानि आपको जो employee share आपका 12% from your basic salary जो आप देख सकते हैं salary slip में आपको जो mention होगा basic salary और उसमें जो 12% दिरक होता है और employer share ये होता है कि 3.67 आपकी employer भी add करती है amount 3.67% और pension का 8.33% तो ये कह सकते हैं आपका प्रियाप डबल होता है और आपको जो इसका प्रियाप आपको दबल मिलता है तो होपलिए वीडियो आपको जो अच्छे रागे होगी शौट वीडियो थे लेकिन इंपरमिशनल वीडियो थी तो के बहुत से लोग पूछते हैं मेरे फ्रेंड पूछते हैं और YouTube पर कॉमेंट करता है पूछते हैं कि क्या प्रियाप डबल होता है येस डबल होता है अमाउंट जो आपको मिलता है जब आप तो आप जो है अगर आप नए यूजर है तो प्लीज अगर आप ने चैनल पर हमारे नए है तो प्लीज अभी जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और वीडियो को लाइक कर देजिए मिलते हैं